नमस्कार दोस्तों, आज हम जो cyprus का पूरा मुद्दा है उसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर turkey क्या चाहता है, भारत ने क्या रिजेक्ट कर दिया, उसको सब हम आगे देखेंगे। लेकिन इसकी जो लोकेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको पहले समझने की आवश्यकता है और इसलिए हम भारत से थोड़ा सा जूम आउट करेंगे और हमें जाना होगा वेस्टर्न साइड में। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर मिडिल ईस्ट को क्रॉस करके जो वेस्ट में आपका सी आता है mediterranean sea, वहां पर आपको कई सारे आइलैंड्स मिलेंगे। हम बात कर रहे हैं cyprus, ये जो आइलैंड है और इसकी जो लोकेशन अगर आप देखोगे तो नदर्न साइड में turkey दिख रहा होगा। तो सबसे जो पास देश है वो turkey है। इसके अलावा यहां पर एक और देश आपको ध्यान रखना है, वो है आपका greece. मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये जो cyprus है इसमें जो सबसे बड़ी आबादी है वो greece एथनिसिटी की आपको देखने को मिलेगी। रिलीजियस बेसिस के पर मैं आपको बताऊं तो करीब 70% क्रिश्चियनिटी है, 25% के आसपास मुस्लिम आबादी रहती है। और एथनिसिटी के मामले में भी अगर आप देखिए तो greece के सबसे ज्यादा लोग यहां पर रहते हैं, जो कि आपने को ग्रीक cypriots बोलते हैं। और इसका जो नदर्न साइड है, ये पूरा जो आइलैंड अगर आप देखोगे तो ये जो नदर्न साइड वाला आपको दिख रहा होगा, यहां पर ज्यादातर जो turkey के सपोर्टर्स हैं, जो एक इंडिपेंडेंट देश अपना चाहते हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे। इसकी जो कैपिटल आप देख रहे होगे ये है यहां पर सेंटर में निकोसिया। निकोसिया बेसिकली इसको डिवाइड किया गया है, जैसा कि आप यहां पर आप देख पाओगे ये लाइन गुजर रहा है यहां से, तो ये डिवाइडेड है यहां पर। और नदर्न साइड वाला गवर्न किया जाता है बेसिकली जो turkey क्लेम करता है इस पूरे आइलैंड पर, और जो सदर्न साइड वाला है वो आपका जो रिपब्लिक ऑफ cyprus है, जो कि चाहते हैं उनका खुद का अपना देश रहे यहाँ पर, वो आपका है। और इसमें एक और जगह है, इसको ध्यान रखिएगा, मैं वीडियो में इसके बारे में डिस्कस करूंगा। यहाँ पर एक छोटा सा घोस्ट टाउन है, मतलब कि पहले यहाँ पर लोग रहते थे, अब वहां पर आबादी नहीं रहती है, जो 1974 में turkey के द्वारा जो नदर्न cyprus है वो ले लिया गया था। Don't worry, आगे सब कुछ आपको पता चल जाएगा इसके बारे में। तो ये वरोशा एक जगह है यहाँ पर, इसको भी आपको ध्यान रखना है, यहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली अभी पूरा मुद्दा क्यों अचानक से वापस आ गया है cyprus का, कि जो turkey के प्रेसिडेंट है एर्डोगान, वो क्या किए थे, यहां पर विजिट पर गए थे cyprus के जो आइलैंड है वहां पर विजिट पर गए थे उसकी कैपिटल पर, और वहां पर उन्होंने कहा कि two state solution होना चाहिए। कहने का मतलब है कि वहां पर turkey का जो क्लेम है, जो नदर्न वाला cyprus है, ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो यहां पर, ये turkey के पास होना चाहिए और बाकी का ये लोग अपना इसको गवर्न कर सकते हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको बताऊं तो भारत ने इसको रिजेक्ट कर दिया है, यूएस ने रिजेक्ट कर दिया है, कोई भी यहां पर नहीं चाहता two state solution. यहां पर ज्यादातर पूरे विश्व में आप देश देखोगे तो उनका कहना है कि एक सिंगल कंट्री होना चाहिए। turkey जो क्लेम कर रहा है कि ये वाला पार्ट हमारा होगा, वो गलत है। तो चलिए इसी को पूरा हम समझेंगे। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले यहां पर हुआ क्या है, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि वरोशा के बारे में, ये आप अगेन मैप में भी देख पाओगे, ये ऊपर वाला है जो कि turkey के द्वारा गवर्न किया जाता है इस समय, और यहां पर आप जगह देख पा रहे होगे वरोशा। तो यहां पर अभी जो गए थे turkey के प्रेसिडेंट एर्डोगान, उन्होंने ये कह दिया कि वरोशा जो जगह है उसको हम ओपन कर रहे हैं। बेसिकली मैं आपको बता रहा था 1974 के बाद से वहां पर लोगों को हटा दिया गया था। बेसिकली ये जो पूरा बॉर्डर आप देख रहे हो ना, यहाँ पर हमेशा कई सारे क्लेम किए जाते हैं। कई सारा क्लेम किया जाता है रिपब्लिक ऑफ cyprus के द्वारा कि ये वाला हमारा एरिया है, और ये ऊपर वाले कई बार क्लेम करते हैं कि नहीं ये हमारा एरिया है। और उसी की वजह से यहाँ पर पीस कीपिंग फोर्स लगाया गया है यूएन के द्वारा, और वहां पर ज्यादातर एरियाज में बॉर्डर पर सिटीज को एम्प्टी कर दिया गया है, ज्यादातर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो ये जो अभी रिसेंट turkey के द्वारा डिसीजन लिया जा रहा था कि हम इसको वापस से ओपन करने वाले हैं वरोशा को, इसको लेकर भारत ने रिजेक्ट कर दिया है। भारत ने कहा है कि ये जो कदम है turkey का वो पूरी तरह से गलत है। हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं उनके द्वारा अभी रिसेंटली जस्ट बयान आया था और ये कहा गया था कि यूएनएससी ने जो भी रेजोल्यूशन वगैरह पास किया है उसके अकॉर्डिंग चीजें होनी चाहिए। turkey अपने आप खुद से यूनिलैटरल डिसीजन यहां पर नहीं ले सकता और भारत ने पूरी तरह से सपोर्ट किया है कि जो रिपब्लिक ऑफ cyprus है, एक यूनिफाइड जो कंट्री है वो यहां पर होना चाहिए। तो बेसिकली ये पूरा मुद्दा जैसा कि मैं आपको बता रहा था कब आया था, क्योंकि जो एर्डोगान है वो cyprus के आइलैंड पर चले गए और उन्होंने ये कहा कि यहां पर दो देश होने चाहिए, मतलब two state जो थियरी है, टू सेपरेट स्टेट जो है वो होना चाहिए। और साथ में यह भी बयान दे दिया कि जो turkey है वो अगले 50 साल तक और वेस्ट नहीं कर सकता, मतलब cyprus का मुद्दा सुलझ जाना चाहिए, turkey जो है और वेस्ट नहीं करेगा अपना जो पूरा टाइम है और इसको पूरा अलग तरीके से हमें सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन यूएस ने भी इसको रिजेक्ट कर दिया, आप देख पाओगे US rejects Turkish two state proposal for Cyprus. तो I am sure कि अब आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे कि ये है क्या पूरा मुद्दा। तो चलिए इसको एक एक करके धीरे से समझते हैं। आपको पता होगा उस पूरे रीजन में वहां पर ओटोमन एम्पायर हुआ करता था पहले। तो लेट नाइनटीन्थ सेंचुरी में अगर आप देखोगे तो ओटोमन एम्पायर ने क्या किया कि जो cyprus वाला आइलैंड है वो दे दिया ब्रिटेन को, इंग्लैंड को। और ये बेसिकली इसलिए हैंडओवर किया गया क्योंकि जो ओटोमन एम्पायर है वो रशिया के खिलाफ लड़ रहा था, तो वहां पर उसको मिलिट्री असिस्टेंस चाहिए थी, तो ब्रिटेन ने उसको मिलिट्री असिस्टेंस दिया और ये वाला जो आइलैंड है वो ग्रेट ब्रिटेन, ब्रिटेन के पास आ गया। तो स्टार्टिंग में अगर आप मुद्दा देखोगे वहां पर तो जाहिर सी बात है क्या जो लोग हैं वो खुश रहेंगे। तो लोगों का वो उस समय आवाज उठने लगा कि हमें सेल्फ डिटर्मिनेशन चाहिए, मतलब कि जो हमारा आइलैंड है, ये जो cyprus का आइलैंड है वो इंडिपेंडेंस होना चाहिए, ग्रेट ब्रिटेन कैसे हमारे ऊपर रूल कर सकता है, सही बात है। लेकिन धीरे धीरे क्या होने लगा कि वहां पर जो मुद्दा है वो थोड़ा सा डिफरेंट टर्न ले लिया। वो मुद्दा क्या हो गया ग्रीक और turkish के बीच में, मतलब कि यहां मैं आपको बता रहा था इस पूरे आइलैंड पर ग्रीक एथनिसिटी के भी आपको लोग देखने को मिलते हैं और turkish एथनिसिटी के भी देखने को मिलते हैं। तो उनके बीच में यहां पर पूरा कॉन्फ्लिक्ट आने लग गया और दोनों की राय अलग अलग होने लगी। मतलब cyprus का क्या किया जाएगा उसको लेकर turkish एथनिसिटी के लोग कुछ और कह रहे थे और जो ग्रीक एथनिसिटी के लोग हैं उनका कुछ और कहना था। और यहां पर आप देख पाओगे जो ग्रीक cypriots हैं वो फेवर कर रहे थे पॉलिटिकल यूनियन को। उनका कहना था कि ये पूरा एक देश होना चाहिए जो ग्रीक वाले लोग हैं, greece वाले लोग हैं। और जो turkey वाले लोग हैं उनका कहना था कि नहीं, हमें यहां पर पार्टीशन चाहिए, मतलब ये जो नदन वाला हिस्सा है वो हमारे पास होना चाहिए, सदन वाला आप यहां पर रख लो। तो देखिए यहां पर क्या होता है, 1960 तक ब्रिटिश ऑक्यूपेशन रहता है, लेकिन आगे चलकर वॉर लाइक सिचुएशन हो जाता है। और फिर फाइनली जाकर 1960 में अगर आप देखोगे तो यहां पर एक एग्रीमेंट होता है, लंदन जूरिच एग्रीमेंट, और इसी के तहत cyprus को इंडिपेंडेंस दे दिया जाता है। मतलब cyprus अल्टीमेटली क्या एक देश बन जाता है यहां पर और ब्रिटेन से आजाद हो जाता है। तो 1960 के बाद, आजादी के बाद भी अगर आप देखिए तो टेंशंस दोनों एथनिसिटी जो ग्रुप्स हैं उनके बीच में टेंशंस बढ़ने लग गया, लेकिन एक सोल्यूशन निकालने की कोशिश की गई। बेसिकली आजादी के बाद यहां पर जो प्रेसिडेंट हैं वो ग्रीक एथनिसिटी के बना दिए गए और उनके एक लीडर थे, ग्रीक साइप्रियोट लीडर थे मैकेरियोस, उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया और वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया जो turkish एथनिसिटी से बिलोंग करते थे। तो इस तरह का कुछ सोल्यूशन निकाला गया, जो सिविल सर्विसेज वगैरह है उसमें भी 70-30 में स्प्लिट कर दिया गया। देखिए 1960 के बाद से तो चीजें थोड़ी बहुत स्मूथ हुई थी, लेकिन टेंशन बढ़ रहा था। फाइनली जाकर जो पूरा टेंशन है बहुत ज्यादा गहरा गया 1974 में। 1974 में बेसिकली क्या हुआ कि जो मैकेरियोस हैं, जो प्रेसिडेंट थे ग्रीक एथनिसिटी के, उन्होंने कई सारे अमेंडमेंट को प्रपोज किया और ये अमेंडमेंट की वजह से जो turkish जो लोग हैं, जो माइनॉरिटी है आप कह लो वहां पर, उन्होंने कहा कि ये हमारे ऊपर हमला है और ये नहीं होना चाहिए। अब इन सारी चीज के बीच क्या होता है कि वहां की जो मिलिट्री है, जो मिलिट्री जनता है और greece जो है वो कू कर देती है, तख्ता पलट कर देती है 1974 में, और जो मैकेरियोस है, एडमिनिस्ट्रेशन है, उनको हटा दिया जाता है। ये सारी जो घटना हो रही होती है 1974 में, turkey को पसंद नहीं आता है। turkey सस्पिशन से देखने लगता है और उसको लगता है कि जो greece है वो उस पूरे आइलैंड पर कब्जा कर लेगा। और इसी के बीच ऐसा करे उसके पहले ही यहां पर turkey ने, turkey ने क्या किया कि जो नदन वाला साइड है उसको अपने अंडर में कैप्चर कर लिया, तो इन्वेड कर लिया। बेसिकली जो turkey है उसने नदन वाला जो साइड है उस पर अपना रूल स्थापित कर दिया और इसको बोल दिया गया Turkish Republic of Northern Cyprus. I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा। ये जो नदन साइड वाला है वो basically Turkish Republic of Northern Cyprus जो है, लेकिन ध्यान रखना ये सिर्फ turkey के द्वारा क्लेम किया जाता है। आज के डेट में भी जो नदन वाला साइड है वो turkey के द्वारा क्लेम किया जाता है। लेकिन जो भी कुछ उस समय हुआ था तो यहां पर नदन साइड में जो ग्रीक एथनिसिटी के लोग रहते थे उनको छोड़कर वापस इधर आना पड़ गया और करीब 1,60,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो डिस्प्लेस हुए थे। आज के डेट में अगर आप पूरी आबादी देखोगे इस आइलैंड की, ये करीब 11-12 लाख के आसपास आपको देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ अभी प्रेजेंट में अगर मैं आपको इसका सिचुएशन बताऊं तो क्या है कि जो नदन वाला साइड है, अगेन वही turkey रिकॉग्नाइज करता है, जो भी डिप्लोमेटिक रिलेशन है turkey के साथ है, और जो जो ज्यादातर पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो इसको एज अ सिंगल आइलैंड देखा जाता है, मतलब रिपब्लिक ऑफ cyprus के तौर पर ऑफिशियल जाना जाता है। चाहे यूनाइटेड नेशन में अगर आप देखिए, इनफैक्ट 2004 में यहां पर इसको यूरोपियन यूनियन की मेंबरशिप भी दे दी गई थी और इसी की वजह से यहां पर अगर आप देखोगे तो जो यूरो करेंसी है वो आपका वहां पर चलता है। तो 2004 में यूरोपियन यूनियन का भी ये पार्ट हो गया था। लेकिन प्रॉब्लम क्या था कि नदर्न और सदर्न साइड में तो दिक्कत आपको देखने को मिलेगा ही, इसी की वजह से यूएन की पीस कीपिंग फोर्स यहां पर बॉर्डर पर लगा दिया गया, जैसा कि आप ये ग्रीन कलर में देख पा रहे होगे। तो अभी इशू क्या है? इशू बस यही है यहां पर कि turkey चाहता है कि उसको ये वाला पार्ट मिल जाए पूरी तरह से जो इंटरनेशनल कंट्री, जो बाकी देश हैं वो इसको रिकॉग्नाइज कर लें, दो देश का सोल्यूशन निकले। लेकिन जो ग्रीस, जो यहाँ पर greece है और बाकी के विश्व के जितने भी कंट्रीज हैं वो चाहते हैं कि नहीं एक सिंगल कंट्री ये बना रहे, जो कि ज़्यादातर लोगों का वहां पर कहना है, आप कह सकते हो। और जो पूरा टॉक्स वगैरह है वो इसलिए भी फेल हो जा रहा है क्योंकि जो एर्डोगान है, जो turkey है, उन्होंने तीस हजार सैनिक अपने खड़े कर रखे हैं नदर्न turkey के अंदर। उनका कहना है कि पहले हजार सैनिक जो greece के हैं यहाँ पर उसको हटाओ, तब हम अपने थर्टी थाउजेंड हटाएंगे। तो ये पूरा इस समय मुद्दा चल रहा है और भारत ने जो two state solution है उसको रिजेक्ट कर दिया है, यूएस ने भी कर दिया है। अब देखना होगा अगला यहाँ पर स्टेप क्या होता है turkey का। क्या turkey फुल, फुल तरीके से इन्वेड तो कर चुका है यहाँ पर, उसको अपने अंडर ही में गवर्न किया जाता है एक तरह से, लेकिन आगे अब देखना होगा किस तरह से इंटरनेशनल कम्युनिटी इस पर रिएक्ट करती है। तो जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर ज्योग्राफी से रिलेटेड है। Basically United Kingdom of France के बीच में एक स्ट्रेट है, उसके बारे में बताना है, जो कि एक टनल है वहां पर कनेक्ट करता है फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम को। तो कौन से स्ट्रेट से वहां पर यह कनेक्ट होता है, इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर आइए और अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। studyiq डॉट कॉम पर जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.